दोस्तों अगर आप जीवन में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है, वीडियो मत छोड़ना। और आपके जीवन में कभी भी ये सब जानकारी जो है कभी भी काम आ सकती है और एक दूसरे को भी देखभाल कर सकते हैं आप। तो चलिए शुरू करते हैं। सवाल नंबर एक, कौन सा दिन खिचड़ी जरूर खाना चाहिए? भूल करके भी नहीं छोड़ना चाहिए, उस दिन जरूर खिचड़ी खाना चाहिए। नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों इसका सही आंसर है शनिवार के दिन खिचड़ी जरूर खाना चाहिए। खिचड़ी खाने से ग्रह कट जाती है और शनि ग्रह जो होता है वो बहुत खतरनाक होता है। जो नोह में हम लोग का होता है वो उजला उजला कलर हो जाता है, तो जल भी देना चाहिए। सवाल नंबर दो, खिचड़ी खाने से क्या क्या फ़ायदा मिलती है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों की अच्छा जानकारी मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है पेट की पूरी गंदगी साफ होती है और उस दिन खाली पेट जब पड़ता है तो आंतें जो है उसमें नया रेशा बन जाता है, आंतों को थोड़ा रेस्ट मिलता है तो उसमें कि जितनी कचरा गंदगी रहती है वो बाहर निकल जाती है। पेट रोग की समस्या कभी नहीं होती है दोस्तों। सवाल नंबर तीन, गुरुवार के दिन किसको पूजा पाठ जरूर करना चाहिए? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है विष्णु भगवान और लक्ष्मी माता का पूजा जरूर करना, करना चाहिए गुरुवार के दिन। ये बात आप लोग ख्याल में रखें। पीला वस्त्र पहन करके जो है जरूर पूजा पाठ करें, जल भी दें। सवाल नंबर चार, रात में खाना खाने के बाद क्या करना चाहिए हम लोगों को? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए। दोस्तों इसका सही आंसर है कम से कम सौ कदम जरूर टहलना चाहिए। अगर आप खाना खाने के बाद में टहलते हैं तो आपको पेट में नली में यानी जो है खाना खाते हैं ऊपर रह जाता है, वो थैली में आराम से जाता है तो पचता है आराम से। सवाल नंबर पाँच, हाथ पाँव में दर्द क्यों होता है? दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अच्छा जानकारी हमेशा पाने के लिए दोस्तों, कि अच्छा जानकारी आप तक डायरेक्ट मिलती रहे। दोस्तों इसका सही आंसर है सब्जी में कम लहसुन खाने के कारण, यानी सब्जी में भरपूर मात्रा में जो लहसुन नहीं खाते हैं उन्हीं लोगों का हाथ पाँव में दर्द जलन रहता है और ठंडी भी बाद में लग जाता है। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।